साथियों, जो लोग काफ़ी लंबे समय से मधुमेह की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही ख़ास है आज का ये नुस्खा। साथियों, ये नुस्खा हम काफ़ी लंबे समय से लोगों को देते आ रहे हैं और इस नुस्खे से सभी के फ़ायदा भी हुआ है। जी हाँ साथियों, पुराने से पुराने डायबिटीज़ की समस्या को नियंत्रण करने के लिए आज का ये नुस्खा बहुत ही लाभप्रद है। तो चलिए साथियों, अब जान लेते हैं कि इस नुस्खे में कौन-कौन सी जड़ा बूटियों का मिश्रण किया जाता है और इस नुस्खे का सेवन किस प्रकार से किया जाता है। साथियों, आपको लेना है 50 ग्राम चिरायता, 50 ग्राम कुटकी, 50 ग्राम नीम गिलोय, 50 ग्राम मेथी दाना, 50 ग्राम गुड़मार बूटी, 50 ग्राम जामुन गुठली, 50 ग्राम सूखा करेला के बीज। साथियों, ये सभी चीज़ें आपको जो आपके आसपास पंसारी की दुकान है वहाँ पर आसानी से मिल जाएगी। अब साथियों, इन सभी चीज़ों को एक साथ मिलाकर बिल्कुल बारीक पीसकर इनका पाउडर बना लेवे और साथ ही पाउडर बनाने के बाद इसको छानकर किसी डिब्बी में भरकर रख लेवे। अब इसमें से आपको आधा चम्मच दवा सुबह खाली पेट प्रतिदिन पानी के साथ सेवन करनी है। साथियों, इस दवा के नियमित सेवन करने से जो आपका डायबिटीज़ है वह पूरी तरह से नियंत्रण में रहता है। साथियों, मधुमेह को पूरी तरह से ख़त्म नहीं किया जा सकता है। मधुमेह को केवल नियंत्रण में रखा जा सकता है। साथियों, इस दवा के नियमित सेवन करने से जो आपका मधुमेह है वह पूरी तरह से कंट्रोल में रहता है।
साथियों, यह एक आयुर्वेदिक नुस्खा है। इस नुस्खे का शरीर पर किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं है। अगर साथियों मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारी ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।